Welcome to Auto Tech in hindi दोस्तों, मैं आज अनबॉक्स करने वाला हूँ इन्फिनिटी reference के coaxial स्पीकर का। इसका जो मॉडल नंबर है 6522EX है और ये जो coaxial स्पीकर है और इसका जो है मैं आउटपुट सुनाने वाला हूँ, बेस कैसा है वो सुनाने वाला हूँ। मेरे कार में कोई भी एम्पलीफायर या फिर सबवूफर नहीं लगा है, एंड्रॉयड प्लेयर है, उस पर ही जो है मैं बताने वाला हूँ कि इसका आउटपुट कैसा है। तो अनबॉक्सिंग जो है मैं अभी स्टार्ट करूँगा और वीडियो के अंत में जो बताऊँगा कि इसका आउटपुट कैसा।
तो हम करते इसका अनबॉक्स। तो इसका जो आर एम एस है वो 55 watt का है और पीक पावर जो है 160 वाटेज की इसकी पीक पावर है। इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो है 93 dB, काफ़ी अच्छी फ्रीक्वेंसी है और reference सीरीज़ काफ़ी पॉपुलर है इंडिया में और ये reference का coaxial है, इन्फिनिटी का coaxial स्पीकर है। तो आप प्राइस देख सकते हैं छः हज़ार रुपये लगभग एम आर पी है, बट ये जो है स्पीकर जो है आपको तीन से साढ़े तीन हज़ार में, सॉरी साढ़े तीन से चार हज़ार में आपको मिल जाएगा। और इसकी ख़ास बात यह है कि इसका जो फ्रीक्वेंसी है उससे इसका साउंड काफ़ी अच्छा आता है। मैं आगे बताऊंगा कि साउंड कैसा है। तो अनबॉक्स करते हैं तो हमको मिलता है स्पीकर, स्पीकर ग्रिल और स्पीकर का कवर मिलता है। पर स्पीकर ग्रिल और स्पीकर का कवर जो है वो कोई भी काम का नहीं है। हमने आगे जो है वो वीडियो में लगा के दिखाया था, तो वो लगाने में थोड़ा सा तकलीफ़ हुई थी, तो डायरेक्ट हमने स्पीकर जो है लगा दिया। और इसके साथ मिलता है ग्रिल जो है आप देख रहे हैं, और नट बोल्ट भी मिलते हैं इसके साथ, वारंटी कार्ड मिलता है और कैसे लगाना है उसका मैनुअल गार्ड भी लगा मिलता है अलग-अलग स्पीकर का, इन्फिनिटी के सीरीज़ का। और बहुत सी चीज़ें हैं स्पीकर की, आप देख सकते हैं। इसका ट्विटर जो है इसको ही लग के आता है और इसमें ऊफर है। ये जो ऊफर कोन वाला स्पीकर है, नॉर्मली जो सस्ते स्पीकर आते हैं ऊफर कोन के साथ नहीं आते हैं। ये इन्फिनिटी reference का जो है वो coaxial स्पीकर है, इसीलिए जो है वो ऊफर कोन के साथ आता है। अगर मेरी गाड़ी में जो है एंड्रॉयड प्लेयर लगा है तो आउटपुट कैसा है मैं थोड़ा सा आगे बताऊंगा आपको। आप पहले स्पेक देख लीजिए। ऊपर प्लस कोन है और हाई फ्रीक्वेंसी जो है वो स्पीकर कहा गया है। और इन्फिनिटी जो है वो कंपनी काफ़ी अच्छी है क्योंकि ये हरमन की कंपनी है। नट बोल्ट देख सकते हैं आप, इसमें नट बोल्ट लगे हुए हैं। तो मैं बॉक्स पूरा दिखा देता हूँ आपको। तो इस तरह का बॉक्स है, बॉक्स में स्पेक देख सकते हैं। तो अगर आपको जो है इसका साउंड सुनना है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल के रखी है इंस्टा की, क्योंकि जो है कॉपीराइट का इशू आता है। तो मैंने दो सॉन्ग, एक साइलेंट और एक पंजाबी सॉन्ग को जो है इस मतलब रिकॉर्ड की के वहाँ पे डाला है, तो वो आप सुन सकते हैं। वो काफ़ी जो है आपको एक अंदाज़ा लग जाएगा इस स्पीकर का क्या वॉल्यूम आता है और क्या नहीं आता है। तो अब हम जो है स्पीकर को लगाते हैं। इस तरह से इसका स्पीकर है जो हम अभी जो लगा रहे हैं वो डिज़ायर में लगा रहे हैं आगे के साइड में। ये जो नॉर्मली लगाते हैं पीछे के साइड में स्पीकर लगाते हैं। अगर आपका पायनियर का हेड यूनिट हो तो इस ये जो है साउंड अच्छा करता है, इससे भी बेटर करता है एंड्रॉयड में जो है उतना आउटपुट नहीं आता, बट स्टिल एंड्रॉयड में सपोर्ट करता है। मैं मुझे जो है सेटिस्फैक्शन वाला आउटपुट मिला। और इसकी खास बात यह है कि इन्फिनिटी reference की कि आपके पीछे कोई भी स्पीकर हो, ये अपना आउटपुट छोड़ता है। आपको लगता ही नहीं कि अपने पीछे स्पीकर है, ये अपना आउटपुट छोड़ देता है। तो आपको लगेगा आपके घर में दो ही स्पीकर है, यही बज रहा है, क्योंकि मेरे कार में जो है jbl का स्पीकर है पीछे में। तो इसका जो आउटपुट है काफ़ी अच्छा है और इसके आउटपुट ने jbl के आउटपुट को मात दे दी। तो आपको ये गाना सुनना चाहते हो तो इंस्टा पे मैंने लिंक डाली है। स्पीकर के बारे में एक चीज़ कहूँगा, बेस काफ़ी अच्छा है, प्राइस रेंज में काफ़ी अच्छा स्पीकर है, पीछे डाल सकते हो, आगे आप कंपोनेंट डाल सकते हो reference का, उसके लिए काफ़ी अच्छा स्पीकर है। या चारों भी ये भी यही स्पीकर डालोगे तो भी आपको सेटिस्फेक्शन मिलेगा। अगर आपका कंपनी का हेड यूनिट होगा या फिर पायनियर का होगा, एंड्रॉयड होगा तो भी चलेगा, क्योंकि मेरा जो प्लेयर है वो काफ़ी सस्ता है और एंड्रॉयड का प्लेयर है और तब भी इसने सपोर्ट किया। तो आपको इसका साउंड सुनना है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दी है, तो आप उसके सुन सकते हैं, या फिर मैं इंस्टा की जो है वो लिंक भी मैं जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप बाकी स्पीकर के साथ भी कंपेयरिंग कर सकते हैं। तो ये था इन्फिनिटी reference का रिव्यू। तो काफ़ी अच्छा स्पीकर है मेरे हिसाब से।